हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DASANDI FAMILY VLOGS में। और फ्रेंड्स, आज मैंने सोचा मैं आपको अपने जम्मू के बारे में कुछ ना कुछ जो भी हमारे जम्मू का इतिहास रहा है उसके बारे में बताऊंगी। फ्रेंड्स, हमारे जम्मू को तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का निवास स्थान भी बताया जाता है। यहाँ पे तैंतीस करोड़ देवी देवता विराजमान हैं। जम्मू हमारा मंदिरों के शहर के नाम से भी प्रसिद्ध है। राजा जम्मू लोचन जी के नाम से हमारे जम्मू का नाम रखा गया फ्रेंड्स। और ये हमारे तीर्थ स्थल, बाहर से देश प्रदेश से लोग जम्मू को देखने के लिए स्पेशली आते हैं। जम्मू की शोभा फ्रेंड्स देखते ही बनती है। हमारे जम्मू का इतिहास वाकई काबिल तारीफ़ है। और फ्रेंड्स, हमें, मुझे स्पेशली मुझे अपने जम्मू पे गर्व है। मुझे अपना जम्मू सबसे प्यारा लगता है। मैं कहीं भी घूम के आ जाऊं फ्रेंड्स, मुझे अपने जम्मू से प्यार है। फ्रेंड्स, ऐसा शायद ही कोई होगा जिन्होंने माँ वैष्णो माता जी के दर्शन ना किए हों। हमारे जम्मू में माँ जसरोटे वाली माता जी भी विराजमान हैं। हमारे जम्मू में फ्रेंड्स माँ Bawe wali mata भी विराजमान हैं। और चंडी माता जी के दर्शन भी कोई ही ऐसा होगा जिन्होंने दर्शन ना किए हों। बाहर देश विदेश से यहाँ पे लोग दर्शन करने आते हैं। यह है माँ सुकराला माता और ये है माँ चीची माता। और फ्रेंड्स, आते जाते राही जो भी बाहर का आता है यहाँ पे दर्शन ज़रूर करता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे राजा जी। लेकिन आज हम बात करेंगे हमारी Bawe wali mata ji के मंदिर की। तो फ्रेंड्स, ये तवी का पुल बीचों बीच सामने हमारा किला दिखता है और कोई ऐसा नहीं है जो आते जाते माँ को नमन ना करे। छोटा हो फ्रेंड्स या बड़ा हो, शीश झुक ही जाता है माँ के चरणों के सामने। फ्रेंड्स, हमारे जम्मू की रक्षा माँ बावे वाली जी ही कर रही हैं, ऐसा माना जाता है और हम भी यही मानते हैं। ये है हमारे बाहुलोचन जी, राजा बाहुलोचन जी। तीन हज़ार साल पहले फ्रेंड्स बाहुलोचन जी के द्वारा बाहू फोर्ट का निर्माण हुआ था। महाकाली की मूर्ति फ्रेंड्स अयोध्या से मंगवाई गई थी और ये मंदिर जो है महाकाली का आठवीं सदी में बनाया गया था। फिर कुछ पंडित ही महाकाली जी की पूजा किया करते थे। उसके बाद ये मंदिर बंद हो गया। फिर सपने में ना महाकाली जी ने दर्शन दिए थे महाराजा गुलाब सिंह जी को। ये हमारे गुलाब सिंह जी। और दर्शन देख के माता रानी ने मंदिर का निर्माण फिर से करने के लिए बोला, साक्षात दर्शन दिए थे। उसके बाद फ्रेंड्स फिर से पूजा शुरू की गई। चांदी का छत्र फ्रेंड्स महाराजा हरि सिंह जी ने चढ़ाया था। माँ वैष्णो देवी के बाद Bawe wali mata ji का मंदिर जो है वो प्रसिद्ध है। और यहाँ की फ्रेंड्स मिठाई बहुत मशहूर है। मैं पर्सनली बोल रही हूँ क्योंकि हम जब भी जाते हैं यहाँ से मिठाई ख़रीदते हैं, प्रसाद स्वरूप अंदर चढ़ाते हैं।
माँ भगवती जी के चरणों में चुन्नी, चूड़ा, लाल चूड़ियाँ, फूल, ये जितना सामान आपको दिख रहा है ये सारा चढ़ता है। नींबू के हार, माता रानी खुश हो जाती है। बाकी आप अपनी श्रद्धा से कुछ भी चढ़ा सकते हो फ्रेंड्स। और ये चुनरियाँ सुंदर सुंदर माता जी के चरणों में चढ़ती हैं। और हमें, हम अपने बाहुलोचन जी का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने मंदिर का निर्माण किया। आज माँ बावे वाली हम सबकी मुरादें पूरी करती है फ्रेंड्स। जो भी आप दिल से मांगो वो। तो आगे चलते हैं फ्रेंड्स, आपको थोड़ा सा नज़ारा दिखा देती हूँ। मैंने पहले भी बहुत बार ब्लॉग में ये चीज़ बताई है आपको, माता रानी जी के दरबार के दर्शन करवाए हैं, बट आज मेरा मन था थोड़ा सा स्पेशली हटके करने का, क्योंकि बहुत लोग जानना चाहते थे, तो मैंने इसीलिए छोटा सा व्लॉग आपके लिए बनाया और कुछ डिफरेंट सोचा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप कुछ भी चढ़ा सकते हो, यहाँ सब बैठे होते हैं। अगर आप किसी की ज़रूरत पूरी करना चाहते हो, किसी को कुछ दान दक्षिणा देना चाहते हो, तो यहाँ पे सब होता है। ये पेड़ पता नहीं कितना पुराना है, मुझे नहीं पता, लेकिन ये बहुत बहुत पुराना पेड़ है फ्रेंड्स। छः महीने में एक बार नवरात्रे आते हैं फ्रेंड्स, साल में दो बार नवरात्रों में यहाँ पे मेला लगता है। और लंगर जो है, जिसकी श्रद्धा जो भी होती है यहाँ पे लंगर प्रसाद चढ़ा सकता है। अंदर भी लंगर लगता है फ्रेंड्स, बाहर भी लगता है। तो लंगर के लिए अलग से स्थान बनाया गया है। यहाँ पे जितने भी यात्री आते हैं, चाहे वो बाहर का है चाहे वो जम्मू का है, कंजक पूजन ज़रूर करते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे इतने सारे बंदर होते हैं कि आपको अपना प्रसाद छुपा के जाना पड़ता है। अगर आप कुछ लेके जाते हो वो आपसे छीन लेंगे और बहुत बार छीनते भी हैं, तो थोड़ा सा सावधान रहें। जो मेरे दोस्त जम्मू में आएँ यहाँ पे ज़रूर आएँ। अंदर जाने से पहले आपको यहाँ पे दर्शन करने को मिलेंगे शनिदेव के, और पीपल है यहाँ पे, बोर देवता, हनुमान जी और भी बहुत सारे देव देवता रास्ते में आपको मिलेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स अंदर का नज़ारा, ये अंदर से दिखता है। अंदर कैमरा अलाउड नहीं है तो इसलिए हम बाहर छोड़ के जाते हैं कैमरा, चप्पल वगैरह बाहर उतार के, अंदर कैमरा अलाउड नहीं है। और ये देखिए इनकी जनसंख्या यहाँ पे अनगिनत है फ्रेंड्स इनके। तो ये देखिए फ्रेंड्स माँ बावे वाली जी का किला जो जम्मू तवी से पिछली साइड से इस तरह से दिखता है। और साथ में पार्क है फ्रेंड्स जहाँ आप घूमते हो। वो पार्क जो है बाहू फोर्ट के नाम से प्रसिद्ध है, वो इस साइड नहीं है, वो दूसरी साइड है। और ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं किले के अंदर। अभी ये देखिए माँ काली जी का मंदिर इस किले के अंदर है। और एक और रोचक बात बताऊं फ्रेंड्स आपको मैं, यहाँ बाहू फोर्ट जो पार्क है जिसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ, वहाँ ओपन सिनेमा का उद्घाटन अभी थोड़े दिन पहले हुआ है।
तो दोस्तों, आप भी मेरे साथ माँ काली का जयकारा लगाते हुए आगे बढ़ें और माँ का आशीर्वाद लें। जम्मू में जब भी आएँ तो ज़रूर Bawe wali mata ji के दर्शन करें। माँ वैष्णो के बाद माँ काली ये यहाँ पे विराजमान है, इस मंदिर में विराजमान है। फ्रेंड्स, ये है अंदर माँ काली का दरबार, ये अंदर वाला मंदिर, क्योंकि वहाँ फ़ोन अलाउड नहीं है तो हम आपको कुछ विजुअल्स ही दिखा सकते हैं माँ के दरबार के। तो यहाँ पे बहुत रश होता है संडे को और मंगलवार को। तो फ्रेंड्स, ये देखिए छिल्ली चरान जिसको बोलते हैं, यहाँ पे छिल्ली भी चढ़ती है। माना जाता है जिसकी कोई भी मुराद पूरी होती है यहाँ पे छिल्ली चढ़ा सकता है। कुछ इस तरह का नज़ारा है फ्रेंड्स Bawe wali mata ji के दरबार का। यहाँ पे बच्चों के लिए झूले भी मिलेंगे आपको। जम्मू आप जब भी आएँ फ्रेंड्स, इस मंदिर में ज़रूर आएँ और माँ काली का आशीर्वाद लें। और ये देखिए झूले, ये मैं अपनी फैमिली के साथ आई हूँ। मेरे बच्चे जो मुझे देखते हैं वो मेरे साथ आते हैं पहले। और ये और ऐसा हो नहीं सकता फ्रेंड्स, मंदिर आओ और तिलक ना लगाओ। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाहर का थोड़ा सा नज़ारा, ये बाज़ार, बच्चे खिलौने ले रहे हैं अपनी पसंद के। बाहर छोटा सा बाज़ार, सुंदर मेहंदी के डिज़ाइंस भी यहाँ पे फेमस है फ्रेंड्स। यहाँ पे मेहंदी लगाने वाले भी अवेलेबल होते हैं। तो ये देखिए खिलौनों से भरी हुई दुकानें, बहुत सारी दुकानें हैं यहाँ पे। प्रसाद, खिलौने, पूड़ी, चना, आप कुछ भी खा सकते हो अपनी मर्ज़ी का। तो आपको हमारा Bawe wali mata रानी जी का किला कैसा लगा ज़रूर कमेंट करना। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और मेरी वीडियो को बहुत बहुत ढेर सारा प्यार देना। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं वापस घर की तरफ। और ये देखिए हम माथा टेकते हुए। तो फिर से एक बार बोलिए फ्रेंड्स, जयकारा काली माता जी का, बोल सांचे दरबार की जय। तो ये था छोटा सा सफ़र। तो आप भी एक बार फिर से दर्शन कर लीजिए जो माता जी अंदर विराजमान हैं। और फिर से एक बार शुक्रिया कर देते हैं हमारे जम्मू के राजा जी का। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे कल व्लॉग में। तब तक प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए ज़रूर कमेंट करें फ्रेंड्स। बाय।